हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, यदि आप D.Pharma Entrance Exam 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको CHEMISTRY सब्जेक्ट में Syllabus में क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितने क्वेश्चन आते हैं, कितना टोटल मार्क्स का CHEMISTRY में क्वेश्चन आता है, कितना आप स्कोर करेंगे टोटल, जो कि आपको एक सेफ स्कोर माना जाता है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि CHEMISTRY में आपके एग्जाम में क्वेश्चन कितने आते हैं। तो आपको पता होगा यूपी में जो D.Pharma Entrance Exam होता है उसमें दो ग्रुप्स होते हैं, एक होता है Group E1, दूसरा होता है Group E2। तो E1 में वो बच्चे आते हैं जिनका तीन सब्जेक्ट कौन कौन सा आता है, फिजिक्स का, CHEMISTRY का और बायोलॉजी का। और E2 group में वो बच्चे आते हैं जिनका तीन सब्जेक्ट होता है, फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथ। तो physics, chemistry, biology, physics, chemistry, math. तो फिजिक्स से जो क्वेश्चन आते हैं वो 25 क्वेश्चन आते हैं, CHEMISTRY से 25 क्वेश्चन आते हैं, बायोलॉजी से 50 क्वेश्चन आते हैं। जबकि E2 group वाले बच्चों को फिजिक्स से 25, CHEMISTRY से भी 25, लेकिन मैथ से 50 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इस तरीके से आते हैं। तो आपको जो CHEMISTRY में टोटल क्वेश्चन कितना है 25, और पूरे एग्जाम में जो टोटल क्वेश्चन हुआ कितना हुआ 100 हुआ, और एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है, तो टोटल मार्क्स कितना हो गया 400 मार्क्स का हो गया। और निगेटिव मार्किंग होती है, तो आपका सिलेक्शन हो कितने नंबर पे जाएगा, यदि 400 मार्क्स का है तो 400 मार्क्स में आपको यदि 230, 240 प्लस स्कोर कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है, ठीक है। गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट कॉलेज में आपको एक सीट D.Pharma की मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए आपको CHEMISTRY कैसे पढ़ना है, देखिए CHEMISTRY को आप ज़्यादा सीरियस ना लें, मेरे ख्याल से ज़्यादा सीरियस आप बायोलॉजी सब्जेक्ट को लें, कम मेहनत में ज़्यादा आउटपुट मिलेगा। कम मेहनत में ज़्यादा आउटपुट मतलब 50 क्वेश्चन है, 50 में से आपका टारगेट होना चाहिए कि 40 प्लस क्वेश्चन हम किससे सही कर लें, बायोलॉजी से। कैसे सही कर लेंगे वो भी बताऊंगा, ठीक है। लेकिन CHEMISTRY में आपको कम से कम 10 क्वेश्चन सही करना है, 10 से 12 क्वेश्चन, वो कैसे सही होगा देखिए कैसे। अगर बायोलॉजी में यदि 40 क्वेश्चन सही हो गया, 40 से 45 क्वेश्चन, और फिजिक्स में भी 10 क्वेश्चन, CHEMISTRY से भी 10 क्वेश्चन, तो कितना हो गया 40 20 60, और 16 टू 40 कितना, 16 टू 4 कितना होता है 240 मार्क्स आ गया, 210 या 220 पे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको हो जाएगा। तो आपको मैं CHEMISTRY में चैप्टर बता देता हूं, आप अच्छे से पढ़ लीजिए, और कहां से पढ़ना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। बेस्ट कंटेंट कहां मिलेगा। परमाणु संरचना पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर है रासायनिक बंध एवं रेडियो एक्टिविता, तीसरा चैप्टर है रेडॉक्स अभिक्रियाएं तथा इलेक्ट्रोड विभव, जिसको हम लोग redox reaction and electrode potential कहते हैं। फिर गैसीय अवस्था जिसको गैसियस स्टेट कहते हैं। फिर हमारा बात करें रासायनिक साम्य केमिकल इक्विलिब्रियम कहते हैं। फिर विलयन तथा वितरण नियम जिसको हम लोग मर्जर एंड डिस्ट्रीब्यूशन रूल्स कहते हैं, मर्जर एंड डिस्ट्रीब्यूशन रूल्स कहते हैं।
सॉरी अधिशोषण, कोलाइडी अवस्था तथा उत्प्रेरण, जिसको हम लोग adsorption, colloidal phase and catalysis कहते हैं। फिर आयनिक साम्य, आयनिक इक्विलिब्रियम कहते हैं। उसके बाद बात करें हम लोग उष्मा गतिकी एवं उष्मा रसायन, जिसको हम लोग थर्मोडायनेमिक्स एंड थर्मोकेमिस्ट्री कहते हैं। फिर रसायन बल, बल गतिकी, जिसको केमिकल काइनेटिक्स कहते हैं। ठोस अवस्था यानी सॉलिड स्टेट कहते हैं। तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण यानी पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। फिर उसके बाद हमारा आता है हाइड्रोजन तथा उसके यौगिक, हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड्स। फिर क्षार धातुएं तथा क्षारीय मृदा धातुएं, जिसको हम लोग alkali metals and alkaline earth metals. फिर है आठ, ये पीरियोडिक टेबल के चैप्टर हैं, आठवां group three sorry three A and four A समूह के तत्व, ठीक है, ये सभी पीरियोडिक टेबल के चैप्टर्स हैं। तो पीरियोडिक टेबल आप पढ़ लीजिए पूरे अच्छे से, ये भी पीरियोडिक टेबल में आता है। फिर ये भी पीरियोडिक टेबल में आता है। डी ब्लॉक एलिमेंट्स को ये हम लोग क्या कहते हैं, संक्रमण तत्व या फिर उपसहसंयोजक यौगिक यानी transition elements and sub sub coordination compound. Metallurgy पढ़ना है, धातु कर्म पढ़ना है, विश्लेषिक रसायन पढ़ना है, एनालिटिकल CHEMISTRY जिसको कहते हैं। फिर है सामान्य कार्बनिक रसायन यानी जनरल ऑर्गेनिक CHEMISTRY, क्या, जनरल ऑर्गेनिक CHEMISTRY. फिर एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन, जिसको हम लोग एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन कहेंगे, ठीक है। फिर एल्काइल हैलाइड, एल्कोहल तथा ईथर, ये पढ़ना है, एल्काइल हैलाइड, एल्कोहल, ईथर। फिर aldehyde, ketones, carboxylic acid and their derivatives, ठीक है। उसके बाद बात करें एलिफेटिक एमीन, एलिफेटिक अमीन हो गया। फिर होता है जैव अणु तथा बहुलक, बायोमोलिक्यूल्स एंड पॉलीमर्स। फिर एरोमेटिक यौगिक, जिसको एरोमेटिक कंपाउंड्स कहते हैं। इस तरीके से हमारा सारा चैप्टर खत्म हो गया। अब तैयारी आप कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे, देखिए यदि आप D.Pharma Entrance Exam 2023 को फोकस में लिए हुए हैं तो आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि हम लोगों ने एक बैच न्यू न्यू लॉन्च करा है। अभी उसमें कुछ दिन पहले ही क्लासेस स्टार्ट हुई हैं, वहाँ पे classes free of cost as a demo lecture भी अवेलेबल है। आखिर क्या फीचर्स है मैं पहले वो बता देता हूँ। तो डी फार्मा 2023 के एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स आपको वहाँ पे अवेलेबल कराए जाएंगे। देखिए आपके एग्जाम में चार सब्जेक्ट्स हैं, फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथ, बायोलॉजी, ठीक है। तो फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथ के क्या होंगे, वहाँ पे ई बुक, पीडीएफ नोट्स होंगे, स्टडी मटेरियल होंगे कि आप उतना पढ़ लीजिए, आपके लिए काफ़ी है। लेकिन बायोलॉजी का आपके पास क्या अवेलेबल होगा, बायोलॉजी का रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर थ्योरिटिकल का अलग होगा, प्लस जो उस चैप्टर से एमसीक्यू बनते हैं उसका एक अलग से वीडियो लेक्चर बनेगा, प्लस ई बुक, पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा। किसका किसका, चारों सब्जेक्ट्स का, physics, chemistry, math, biology, plus topic wise test मैं करवाऊंगा, प्लस मॉडल पेपर प्रैक्टिस करवाऊंगा, प्रीवियस ईयर पेपर का भी प्रैक्टिस करवाऊंगा, प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट सिखाऊंगा, मतलब कंप्लीट पैकेज आपको दे दूंगा कि आपको तैयारी कैसे करना है और आपका एक बेस्ट तैयारी कैसे हो जाएगा। हमारे पास अभी मैथ के टीचर्स अवेलेबल नहीं है, ऐसे तो अवेलेबल हो चुके हैं, लेकिन हाँ अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा मैथ के लेक्चर्स को अटेंड मतलब स्टार्ट होने में। तो यदि आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो हमारे पास कंटेंट बेस्ट आपके लिए अवेलेबल है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जुड़ सकते हैं D.Pharma Entrance Exam के बैच में। आखिर जुड़ने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा, सबसे पहले प्ले स्टोर ऐप पे जाइए, Udit pharmacy online classes app search कीजिए, Udit Pharmacy, देन इस तरीके से हमारा लोगो आएगा, आप यहाँ इंस्टॉल ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल कर लीजिए। फिर उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालिए, ओटीपी डालिए, उसके बाद अपना नाम डालिए, ईमेल आईडी डालिए, लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद आप स्टोर वाले सेक्शन में आइए। स्टोर वाले सेक्शन में जब आप आएंगे तो आपको एक कोर्स दिख जाएगा Udit pharma D pharma entrance exam by Udit pharmacy, जिसका कि प्राइस हम लोगों ने 499 रुपीज़ रखा है। काफ़ी मिनिमम प्राइस में आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं और अभी से लेकर के जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इस बैच में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो चलिए कोई बात नहीं, हम लोग आ, इस तरीके से तैयारी करेंगे, आपको एकदम बिल्कुल पहुंचाएंगे आपके मंजिल तक। बस आपको जो करने बोल रहा हूं वो कर लीजिए। आपको क्या करना है, यदि आप रियली में सिलेक्शन चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि जो ये चैनल है वो Udit Pharmacy है, यहाँ पे हम लोग डी फार्मा के first year, second year, जी पैट, एग्जिट इस तरीके से तैयारी, यहाँ पे इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। लेकिन जो हमारा एकेडमिक चैनल है Udit Academy नाम से, क्या है, Udit Academy, Udit Academy आप सर्च कीजिएगा यूट्यूब पे Udit Academy, देन आ जाएगा। आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी नोटिफिकेशन होता है, कोई भी क्लासेस चलती हैं free of cost Udit academy entrance exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो Udit Academy पे अवेलेबल होती हैं, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। दूसरा नंबर है Udit Academy नाम से टेलीग्राम चैनल है, स्पेलिंग ध्यान से देख लीजिए, U D I T Udit A C A D E M Y. Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यदि आपको इसका पीडीएफ नोट चाहिए, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए पूरे CHEMISTRY Syllabus का, फिजिक्स Syllabus का, हर चीज़ का पीडीएफ चाहिए, जो भी क्लासेस होती हैं, तो उसका पीडीएफ आपको free of cost Udit pharmacy के, सॉरी Udit Academy के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल होता है, ठीक है। तीसरा काम है, यदि आप रियली में ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे ऐप को, Udit Pharmacy ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। इंस्टॉल करके फ्री लेक्चर्स अवेलेबल है, वहाँ पे साइटोलॉजी कंप्लीट लेक्चर अवेलेबल है, साइटोलॉजी आप देख लीजिए, अगर अच्छा लगता है तो हमारे साथ ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।